जालोर के अंदर ना मेडिकल कोलेज के पते हैं ना रोड की कोनेक्टिविटी है और इस्तति देखे जाए तो जिस बस में बैटा हूं यह जैपूर चलने वाली बस है लोग सपर कैसे जरेंगे सांसत को पूरा ही जालोर की तरब तो सौतला विवारी रहा है और कई कई काम ने दिखा हमें तो और भी लोग उनसे जानते हैं किस तरह से सांसत जैसे काम हुए हैं क्या हुए है क्या ने सांसत अगर उसे उमीद क्या रहती है अभी हम उमीद रखते हैं कि यहां कोई युवा सांसत बन है और दूसरा सबसे बड़ी समस्यां यहां ऑस्पिटल की है अगर सर्दी जुकाम तक तो ठीक है और उससे अगर आगे जादा अगर कई तकलिव हो एक्सिडेंट हो अगर हो जाए तो सीधा कहते कि आप आगे ले जाओ मैं धन्यवाद उन आगे वालों को देना चाहता हूं जहां पर यह सुविदा है और अभी भी यह सुविदा नहीं है वास्पिटल की तो ऐसा वास्पिटल होना सी जहां हर वीमारी का इलाज हो दूसरा सबसे बड़ा इ अच्छी कनेक्टिविटी है ना ट्रेंड की सुविदा यहां है और फ्लाइट की सुविदा जब यह तीनों सुविदा है बढ़िया होगी तो ग्रेनाइट इंडेस्टेज एरिया भी उठेगा और यहां विकास भी होगा और तिसरी बात सब्सक्राइब यहां ना तो मैड तो इस परकार के हम उमीद रखते हैं कि यह सारे काम हो और लोगों उनसे भी जानते हैं आप बताए किस तरह की विवस्ता रही क्या कोई सुविदा हो पई है यहां अभी जैसी कोई समय से दिक्कत बनी वही है समसिया तो बहुत है और यहां कोई सुविदा नहीं है रोड की बसे की यह देखो बास है टुटी हुए मतलब जाने वाला प्रेशन इतना होता कर रास्ते में रुखना पड़ता बसको घरबड़ हो जाती तो दूसरी बास से चैन्ज करो इदर पर हर सिच से प्रेशन है किवर्मेंट की स्कूलेु देखो फैनी आदमी के जो भी मर जैंज है तो उसको मर नहीं है जीने का कोई आफ्ट नहीं है कि बाहर जाएगा रस्ता में मर जाएगा रोड में भी टाइम लगेंगे जाने में ट्रापिक में कोई सुईदा हैं और पी लोग के उंते किस तरह की जो है सुईदा है क्या नए जैसे को सांसद की उम्बीद रखते हैं नए सांसद आएगा तो उसे क्या पेक्सर रहती है कि जो भी मालो आएगे तो विकास में तो ज्यान देते हैं अभी बस इस्टेंड है तो पूरा भंगार पड़ा है और यहां साफ सपाई है गंदगी फैल रही है दिनों दिन और कोई भी बस की सुईदा ही नहीं हो और बस पूरा मुझे बस पूरा तो कोई रोड़ोड सब तूट गई है तो मालो कोई सुईदा नहीं हो लोगों का साब तोर पर यही कहिना है कि जिस तरह से सुवजदा होनी चाहे बसों के अंदर हो वैसी जो है जालोर जिले के अंदर नहीं है दूसरी दिक्ते यहां पर भी यह भी बनी हुए है कि यहां बहुत तारी समस्या है उनको लेकर भी जो सांसद मौदे के दवार उसके ध्यान नहीं दिया गया है यहां तकि शुरुई के अंदर जो है यह इनिविशुटी भी है मेडिकल कॉलेज भी हर जालोर के अंदर कुछ भी नहीं है और लोग सीधे तोर को प्रेशान भी होते हैं औ जिस तरह से अगर बसों के बात कि जा ज़ालोर से कनीट्युटी की बात कि जा तो बस तक की भी हालत कसता है ऐसे में सरकारों को विध्यान देना चीए और सांसद को ऐसे मुद्धे उठाने चीए है हमारे साथ और भी लोग के उससे भी जानते हैं कि कि सतरह की समश्या नी रहती है लोगों के अंदर और न कि यहां प्रीषान म een professionel को student क्यों आज सबसे बड़ी समच्या रहती है और यहां तक होस्पिटल के निकै욱 को तुस्तरा और यहां के लिए सबसे जरूर किसाने के लिए ज़ौट के लिए बढ़ और पानी मिलना शुरू हो जा तो यह भी बढ़ी है और कहीं गाँ होँगा नरवदा का पानी भी तो है और भी लोग है सर आप बते किस तरह की समझा बनी रहती हैं और क्या-क्या समझे हैं जिसके कराण लोग प्रिशान होते हैं वर्तमान में अभी वह वह ने बोला है जिसे ऑस्पिटल संबद्धी समझिया है बहुत चीछारी समझिया है इस बार सांशत बोदे ने पता नहीं कहां काम करवाया ह कोई पता ही नहीं है इस बार अगर कोई नहीं को मौका मिलके देवें तो बहुत अच्छा रहेगा जालोर के लिए जालोर हमेंसा पिष्टा हुआ ही रहा है और वर्तमान इस्तति में बच्चों को पढ़ाने के लिए बाहर ही बेजने पड़ते हैं या कोई ना तो ठंकी को प्रिशान होते हैं या तक इनके बच्चे भी बाहर भीजने पड़ते हैं पड़ाई के लिए दूसरा यहां अगर अच्छी चिकस्ता कि अगर बात की जा तो यहां पर मेडिकल कोलेज नहीं होने के करण यह डोक्टर की कमी रहती है क्योंकि स्रीवी के अंदर जैसे अंबार लगा हुआ है लेकिन सांसंद मोदे के दवारा कोई भी इस पर जो अमल नहीं किया गया कैमरा परसंद के साथ माफदलाल इंडिया नूच जा लो